तीसरा पाठ चिठियों में युरोप प्रिष्ठ संख्या 16-22 तक अब प्रस्तुत है पाठ चिठियों में युरोप 22 मार्ज 89 युगोसलाविया नेविसाद प्रिय नीलू, शेरू, ककू, पूत्रक और तुम सब की मम्मी 22 तुम सब को खोब प्यार, आज यहां पहुँचे एक हफता हो गया, मौसम अच्छा चल रहा है, यहां बसंता रहा है, सारे पेड नंगे खड़े है, एक अपनी विद्या जैसा पेड है जो हरा है, एक और जो नए साल पर घर-घर लगाया जाता है, उस पर भी फूला रहे है एक नीले और बैंगनी रंग का फूल है, जो अपने यहां की सफेद कुमूदनी जैसे होते हैं, कुछ लाल, कुछ पीले, खुश्बू नहीं होती, आज इतवार है, सो एक बजे खाना खाकर आए और लिखने बैठ गए, आज हमने जो खाना खाया, वह यॉगर्ट से शुर यही तीन कोर्स रोज सुभा शाम होते हैं, खाते खाते उकताहट हो रही है, कभी-कभी चावल होता है, स्ट्यू यानी करी के साथ खाने के लिए, एक दिन खरे सिके चिल्ले जैसी एक मिठाई आई, उसमें खटी बेरी का गुदा भरा था, सेविया पानी में उबली सूप में रहती हैं, और ब्रेड, सुभा ब्रेड बटर, मार्मलेड यानी जेली या शेहद, 30 ग्राम की छोटी-छोटी प्लास्टिक डिबियों में, शेहर के बीच दूना नदी बहती है, यह यूरोप के कई देशों में बहती है, नक्षे में देखोगे तो मिल जाएगी, नेव चीजें यहां बहुत महंगी हैं, लोग कहते हैं मत खरीदो, रोज बाजार से गुजरते हैं तो तुम लोगों की याद आती है, बच्चों को देखकर, जो नदी है, उसमें बड़े-बड़े यातरी जहास चलते हैं, इस देश के भी और हंगरी के भी, कल हमने देखे, यहा फुटबॉल बहुत खेलते हैं, 14 से 20 अपरेल तक यहां विश्व टेबल टैनिस चैंपिन्शिप होने वाली है, एक आध रोज देखेंगे, बाजार में 20-20 मंजिल, 10-10 मंजिल की बिल्डिंगे हैं, यहां इस शहर में हजारों वर्षों पहले आय भारतियों की संताने हैं, यूरोपिय मालूम होते हैं, यहीं की वेश भूशा, भाशा, लड़के स्केटिंग के बहुत शौकीन हैं, हमारे कमरे के खिड़की से खेल के मैदान दिखते हैं, इस समय एक मैदान में फुटबॉल मैच हो रहा है, एक टीम की वर्दी सफेध है, दूसरे की लाल, मैदान यहां से लगभग आधा फलांग दूर है, पर हमारा कमरा पांचवी मंजिल पर है, इसी लिए साफ दिखता है, कमरे की खिड़की कमरे के बराबर उंची और चौड़ी है, अब हम लोग 22 हो गए हैं, सत्रह देश, माल्टा, मौरिशस, मैक्सिको, बुलीविया, नाइजीरिया, माली, अंगोला, बांगला देश, अफगानिस्तान, एजिप्ट, जॉर्डन, इंडोनेशिया, भारत, चीन, कोरिया, थाइलेंड, नेपाल का एक लड़का दुभाशिया है, टंक प्रसाद धकाल कल हम लोग शहर से बाहर एक पॉल्टरी फार्म देखने जाएंगे, उनिवर्सिटी की बस से, कल दोपहर हमने शादी पार्टी के बाद घर जा रही, एक दुलहन भी देखी, अपने खिडकी से, सफेद कपड़े पहने थी, नीचे से उपर तक, सर पर सफेद टोपी जैसी दिख रही थी, पचास एक लोग थे, आखे के हाल बाद की चिठी में लिखेंगे, तुम लोग गौतम से एरोग्राम मंगा कर हमको चिठी लिखना, तुम सबको प्यार, अच्छे से रहना ताकि मा को तकलीफ न हो, तुम्हारा पापा, लेखक, सोमदत, अभ्यास, शब्द हफ्ता, अर्थात, सप्ताह, उक्ताहट, अर्थात, बेचैनी या अधीरता, दुभाशिया, अर्थात, दो भाशाएं जानने वाला, मध्यस्त, जो उन भाशाओं के बोलने वाले दो व्यक्तियों की वारता के अवसर पर एक को दूसरे का अभिप्राय समझाए, विद्या जैसा पेड, अर्थात, पत्र लेखक का संकेत, मोर पंखी की ओर है, योगर्ट, अर्थात, दही जैसा खाने का एक पदार्थ, बरबटी, अर्थात, एक पतली लंबी फली, खरा सिका, अर्थात, खूब अच्छी तरह सिका हुआ, या करारा, चिल्ला, अर्थात, खाने की पचास एक अर्थात लगभग पचास संख्या फलांग अर्थात दूरी का एक माप एरोग्राम अर्थात विदेश भेजे जाने वाली चिठी पहला पत्र के आधार पर प्रश्न इस पत्र के आधार पर दिये गए प्रश्नों के उत्तर दो ख इस पत्र का लेखक किश शहर या देश की आत्रा पर गया था ख उस देश में कौन-कौन से खेल खेले जाते है वहां कौन सा खेल सबसे अधिक लोगप्रिया है ग उस देश के कुछ खाद्यपदार्थों के नाम बताओ ग लेखक ने यह क्यों कहा कि अच्छे से रहना ताकि मा को तकलीफ न हो दूसरा पत्र से आगे क भारतिय खाने की कुछ चीज़ें जैसे चावल, सेवईया, मिठाईयां यूरोप में अलग धंग से खाई जाती है क्या भारत में ये चीज़ें अलग अलग धंग या तरीकों से बनाई और खाई जाती है पता करो और बताओ ख दूना नदी यूरोप के कई देशों में बहती है भारत में भी अनेक ऐसी नदियां हैं जो कई राज्यों के बीच बहती है ऐसी कुछ नदियों के नाम लिखो यह भी पता करो कि वे कौन-कौन से राज्यों में से होकर बहती है यहाँ पर दो स्तंभ दिये गए हैं पहले स्तंभ में नदी का नाम और दूसरे स्तंभ में राज्यों के नाम लिखने है पत्र में लिखा गया है कि मौसम अच्छा चल रहा है यहां बसंत आ रहा है भारत के अलग-अलग भागों में भी अलग-अलग तरह का मौसम रहता है साल भर अलग-अलग रिटुएं अपना प्रभाव दिखाती है अब तुम बताओ कि तुम्हारे प्रदेश में साल भर मौसम कैसा रहता है चौथा, खान-पान क, अपने प्रदेश की कुछ खाने-पीने की चीजों के नाम बताओ ख, अपने मन-पसंद व्यंजन को बनाने का तरीका पता करो और लिखो सामगरी, विधी पाचवा, इकठा करने का शौक इसी पुस्तक के किसी पाठ में है कि कुछ लोगों को कोई खास वस्तु इकठा करने का शौक होता है कुछ लोग गुडिया, पुस्तकें, चित्र, तो कुछ लोग डाक टिकट इकठे करते हैं पहला, यदि तुम्हें भी कोई चीज इकठा करने का शौक है, तो उसके बारे में अपने साथियों को बताओ दूसरा, अपने या अपने किसी परिचित के बारे में लिखो जो इस तरह की चीज़ें इकठा करता हो तुम इन चीजों के बारे में लिख सकते हो ग, उन्हें कौन सी चीज इकठा करने का शौक है ग, वे इन्हें कहां कहां से इकठा करते हैं ग, उनके इस शौक की शुरुवात कैसे हुई ग, वे इकठी की गई चीजों को कैसे संभाल कर रखते हैं र, इन चीजों को इकठा करने और रखने में कौन-कौन सी समस्याएं होती हैं। छठा, पेड़ पौधों के नाम, इस पत्र में लेखक ने अलग-अलग तरह के पेड़ पौधों का जिक्र किया है। पता लगाओ, वे कौन से पेड़ पौधे हो सकते हैं। इस काम के लिए तुम अपने अध्यापकों, अपने साथियों, पुस्तकाले या अन्यसाधनों की भी सहायता ले सकते हो। जैसे संकेत में यहाँ पर क्रिसमस पेड़ का चित्र दिया गया है। उसका नाम लिखिए। जिसे नए साल पर लगाते या सजाते हैं। ख सफेद कुमूदनी जैसा नीला बैंगनी फूल। ग लाल और पीले फूल वाले पौधे। साथवाँ, मान्चित्र में। इस पत्र में अनेक देशों, शहरों और नदियों का जिक्र किया गया है। मान्चित्र में उन स्थानों के नाम भरो। आठवाँ, पत्रों के माध्यम। क तुम लोग गौतम से एरोग्राम मंगा कर हमको चिठ्थी लिखना। उपर के वाक्य पर ध्यान दो और किसी डाग घर में जाकर पता करो कि एरोग्राम किसे कहते हैं। साथ ही यह भी पता करो कि पत्र भेजने के लिए वहां कौन-कौन से साधन उपलब्ध हैं। आधुनिक तक्नीक द्वारा भेजे जाने वाले पत्रों के बारे में भी जानकारी प्राप्त करो। जैसे इमेल, फैक्स, आदी। नौवा, पत्रों का संकलन पत्र अपने समय के महत्वपून व्यक्तियों की बातों या विचारों का दस्तावेज होता है। इसलिए महत्वपून पत्रों का संकलन भी किया जाता है और समय समय पर उससे लाभ भी उठाया जाता है। तुम्हें पता होगा कि भारत की आजादी के लिए क्रांती कारी आंदोलन भी चला था, जिसमें सरदार भगत सिंग भी शामिल थे। स्वतंतरता संघर्ष के दौरान उनके द्वारा अपने मित्रों को लिखे गए एक पत्र को आगे दिया गया है। तुम इसे पढ़ो। पत्र है, साथियों, जिन्दा रहने की ख्वाहिश कुद्रती तौर पर मुझ में भी होनी चाहिए। मैं इसे छिपाना नहीं चाहता, लेकिन मेरा जिन्दा रहना मश्रूत है, अर्थात सशर्त है। मैं बंदी बनकर या पाबंद होकर जिन्दा रहना नहीं चाहता। मेरा नाम हिंदुस्तानी इनकलाब पार्टी का निशान बन चुका है। और इनकलाब पसंद पार्टी के आदर्शों और बलिदानों ने मुझे बहुत उंचा कर दिया है। इतना उंचा कि जिन्दा रहने की सूरत में इससे उंचा में हर्गिज नहीं हो सकता आज मेरी कमजूरियां लोगों के सामने नहीं है अगर मैं फांसी से बच गया तो वे जाहिर हो जाएंगी और इनकलाब का निशान मध्धिम पड़ जाएगा या शायद मिठ ही जाए लेकिन मेरे दिले राना ढंक से हस्ते हस्ते फांसी पाने की सूरत में हिंदुस्तानी माताएं अपने बच्चों के भगत सिंग बनने की आरजु किया करेंगी और देश की आजादी के लिए बलिदान होने वालों की तादाद इतनी बढ़ जाएगी कि इनकलाब को रोकना सामराज जवाद की संपोन शैतानी शक्तियों के बस की बात न रहेगी हाँ, एक विचार आज भी कचोटता है देश और इनसानियत के लिए जो कुछ हस्रतें मेरे दिल में थी उनका हजारवा हिस्सा भी मैं पूरा नहीं कर पाया अगर जिन्दा रह सकता तो शायद इनको पूरा करने का मौका मिल जाता और मैं अपनी हस्रतें पूरी कर सकता इसके सिवा कोई लालच मेरे दिल में फांसी से बचा रहने के लिए कभी नहीं आया मुझसे ज्यादा खुश किसमत और कौन होगा मुझे आजकल अपने आप पर बहुत नास है अब तो बड़ी बेताबी से आखरी इंतहां का इंतजार है आरजू है कि यह और करीब हो जाए आपका साथी भगत सिंग अब तुम बताओ कि पहला तुम्हें इस पत्र द्वारा आजादी से पहले किसके बारे में और क्या जानकारी मिली दूसरा तुमने पढ़ा कि पत्रों द्वारा तुम्हें देश-विदेश की ही नहीं बलकि किसी भी समय किसी भी महत्वपोन बात की जानकारी मिल सकती है तुम अपनी पसंद के विभिन समय, समाज और महत्वपोन संदर्भों से जुड़े कुछ पत्रों का एक संकलन तयार करो तथा उस पर अपने साथियों के साथ बातचीत भी करो